दोस्तो नमस्कार जो आप देख रहे हैं ये छट ये बहुत पुराना हो चुका है इसके उपर टाइल्स वगरा लगा हुआ है कोटा श्टोन लगा हुआ लेकि सिलन और सीपेज ने पूरे घर को खराब कर दिया है अंदर जाके आप देखें के मैंने देखा था तो इसके जो वाटरपूरूफिंग के काम आप जरूर करा दे जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं यह मैं आपको दिखाया हूं यह सेवन कोटिंग वाटरपूरूफिंग किया गया है टूटल छट पर क्रेक आगया था सिलन सीपेज पूरे कमरे में बन दा था जब नय नय अगरा उतना खराब नहीं होते हैं लेकिन आज इतना पालूसन बढ़ गया है बैबरेसन इतना ज्यादा बिलिंग में आ चुका है कि हर किसी का छत जो है उसके उपर क्रेक आजाता है और वह टपकने लगता है पानी वागरा जो है सिलिंग में जाने लगता है नय नया कंस् प्रेल मेट्रियल के जो क्वालिटी होती है उसके जो वह है एफ्रेक्ट करता है तो आप अपना नया कंस्ट्रक्शन किराइए या पूराना हो उसके उपर वाटर प्रूफिंग करा दीजिए माकान होता है जो घर बनता है जिंदिकी में लोग एक से दो बारी बना पाते है बार बार बनाने एक चीज़ नहीं होता है तो आप इसको जो भी बनाए एक तरफ से पूरा मजबूती दे के बनाए वाटर प्रूफिंग सेबन कोटिंग में आपको क्या क्या मिलता है मैं आपको बताने जा रहा हूं यहां पर आपको पहली बार आयो होए चलना को आपको कमरे में कम रहेगा चलना को सब्सक्राइब कर दें वीडियो शेयर कर दें कंपनी सर्विस दिली में ब्लेव